हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा Nabeel. आज आपके सबसे बड़े सवाल का जवाब मैं देने वाला हूँ कि यूएस वाला जो आईफोन है वो आपको लेना चाहिए फिर नहीं लेना चाहिए। जो मैं आईफोन इस्तेमाल कर रहा हूँ ये मेरा 14 Pro Max है, ये इंडियन यूनिट है और गोल्ड कलर के अंदर मेरे पास एक 14 Pro Max जो है यूएस यूनिट है। यहाँ पे इन्होंने पेंसिल से लिखा हुआ है L L A, L L A मतलब ये यूएस का मॉडल होता है और एच एन जो होता है वो इंडियन वाला मॉडल होता है। क्यों आपको लेना चाहिए, क्यों नहीं लेना चाहिए, सारी चीजें मैं बताऊंगा। और यहाँ पे इसके अंदर सबसे खास बात ये होती है कि इसमें कोई सिम का ट्रे नहीं होता, तो उसको आप कैसे यूज कर सकते हैं, इंडिया में वो चलेगा भी कि नहीं चलेगा। अब यहाँ पे मेरा इंडियन वाला ये iPhone 14 Pro Max है, इसका अगर मैं आपको सिम ट्रे ओपन करके दिखाऊं, यहाँ पे सिम ट्रे साइड में दिया जाता है आईफोन के अंदर, तो ये एक सिंगल सिम ट्रे होता है और इसमें एक सिंगल सिम आप जो है लगा सकते हैं। और फिर भी ये सिम ट्रे में कोई सिम नहीं है, फिर भी यहाँ पे एयरटेल का नेटवर्क आपको नजर आ रहा है। अगर मैं वाईफाई भी ऑफ कर दूं तब भी आपको यहाँ पे एयरटेल फोर जी जो है लिखा आ रहा है, फाइव जी भी चलेगा इसके ऊपर। तो ये ई सिम है इसके अंदर है, जो मैंने सेटअप किया था पिछले दिनों पहले, जो है कुछ एक वीडियो बनाया था मैंने, उसमें मैंने बताया था एयरटेल का ई सिम कैसे आप सेटअप कर सकते हो, प्रीपेड पोस्टपेड दोनों पे चलता है वो, और जियो भी सेम सर्विसेज ऑफर करता है। तो क्या कोई मतलब है ये iPhone 14 Pro Max या 14 प्रो या 14 जो है यूएस वाला या फॉरेन कंट्री का लेने में कोई फायदा आपको होगा? अब इन दोनों डिवाइसेस के बारे में और इन्फॉर्मेशन देने के पहले मैं आपको हमारे वीडियो के स्पॉन्सर के बारे में बताना चाहता हूं, जो है Honeygain. अगर आपके घर पे और आपके फोन पे इंटरनेट कनेक्शन ऐसा है जो कि अनलिमिटेड है, तो आप Honeygain से जो है बहुत ज्यादा फायदा उठा सकते हैं, इससे पैसे कमा सकते हैं बिना कोई एफर्ट लिए। आपको Honeygain जो है डाउनलोड कर लेना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से, आपके मैक ओएस के सिस्टम पे या विंडोज पे या फिर अपने एंड्रॉइड फोन पे, और आपको वहां पे मिल जाएगा एक प्रोमो कोड, जो हमारे चैनल का प्रोमो कोड है, जो अभी आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। इसको जब आप एंटर करेंगे साइन अप करने के टाइम पे, तो साइन अप करते ही आपको मिल जाएंगे फाइव डॉलर्स हमारा प्रोमो कोड इस्तेमाल करने पे। Honeygain आपने एक बार डाउनलोड कर लिया, इंस्टॉल कर लिया, तो वहां से Honeygain अपना काम शुरू कर देगा और आपके इंटरनेट कनेक्शन को इस्तेमाल करके गैदर करेगा इन्फॉर्मेशन वेब की। आपकी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल भी गैदर नहीं करेगा और बिल्कुल भी सेफ एप्लीकेशन है Honeygain। जैसे अपना घर आप एयरबीएनबी वगैरह को देते हैं रेंट पे, वैसे आप अपना इंटरनेट कनेक्शन भी Honeygain को दे रहे हो रेंट पे, और वो उसके बदले में आपको कुछ पैसे भी दे रहा है। दोस्तों ये मौका मिस मत कीजिए कुछ कैश कमाने का, अपने इंटरनेट कनेक्शन को शेयर करके Honeygain के साथ। और Honeygain को इंस्टॉल कर लीजिए अपने विंडोज, मैक या एंड्रॉइड फोन पे। और नीचे दिया गया हमारा प्रोमो कोड इस्तेमाल करना मत भूलना, क्योंकि उससे आपको फाइव डॉलर मिल जाएंगे साइन अप पे ही। और जब कुछ डॉलर्स आपके जमा हो जाएंगे तो डायरेक्टली आप उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो पेपैल की मदद से। अब यहाँ पे सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि इंडिया से क्यों लोग लेते नहीं है, बाहर से क्यों लोग लेते हैं, या इंडिया से जो लोग लेते हैं वो इंडिया से क्यों लेते हैं। जो लोग इंडिया से लेते हैं वो लोग ज्यादा पैसा पे करते हैं क्योंकि यहाँ पे टैक्सेस ज्यादा है। तो जो चीज इंडिया में आपको मिलेगी वन लाख फोर्टी थाउजेंड की, जो 14 Pro Max का वन ट्वेंटी एट जीबी का प्राइस है, वही आपको यूएस वाला जो है वो वन लाख इलेवन थाउजेंड में मिल जाएगा, या कोई आपको वन लाख में भी दे सकता है। तो थर्टी थाउजेंड फोर्टी थाउजेंड का डिफरेंस हो जाता है इसमें। इसलिए बहुत सारे लोग पैसे बचाने के लिए यूएस वाला लेते क्या, लेकिन वो फोन इंडिया में चलेगा या नहीं चलेगा। और सेकंड चीज ये है कि इंडिया से लोग क्यों फोन लेते हैं, आईफोन क्यों लेते हैं। जैसे मैंने लिया है, अब मुझे पूरे एमआरपी देके ये iPhone 14 Pro Max लेना पड़ा, और ये वन टेराबाइट वाला वेरिएंट है, यानी कि one lakh ninety thousand rupees का प्राइस है। वही अगर मैं यूएस वगैरह लेता तो शायद डेढ़ लाख में मुझे पड़ जाता, चालीस हजार रुपए मेरे बच जाते। लेकिन फिर भी मैंने यूएस का नहीं लिया। उसका रीजन ये है कि अपने पास जीएसटी नंबर होता है, एटीन परसेंट उसमें जीएसटी रहता है जो फोन का प्राइस है। तो वन लाख का फोन है तो एटीन थाउजेंड रुपीज जो है अपने जीएसटी के उसमें अपन बचा सकते हैं। और अगर दो लाख का फोन होता तो सेम चीज जो है थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज में वहां पे बचा लेता। एडिशनली मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज का एचडीएफसी का कैशबैक मिलता है। तो मेरे लिए सेंस यही बनता है कि मैं इंडियन यूनिट लूं जिसमें मुझे जो है सारा मेरा टैक्सेस से प्रॉपर सेविंग हो जाए। लेकिन हर किसी के पास बिजनेस नहीं होता, हर किसी के पास जीएसटी नहीं होता, तो बहुत लोग ग्लोबल लेना चाहते हैं। तो ग्लोबल लेना चाहिए या फिर यूएस लेना चाहिए, आज चेकआउट करेंगे हम लोग। और ये जो फोन मैंने लिया है यहाँ पे गोल्ड कलर वाला 14 Pro Max, ये CELLBUDDY से लिया है, तो उन्होंने अपना स्टिकर भी यहाँ पे लगा के दिया है। लेकिन कोई जोर जबरदस्ती नहीं कि आपको CELLBUDDY से लेना चाहिए या किसी और से लेना चाहिए। बहुत सारे लोग इंडिया में यूएस वाले आईफोन सेल करते हैं, आपको लेना है नहीं लेना ये आपकी मर्जी है, कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है। मेरा काम यहाँ पे आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना है कि यूएस वाला आईफोन अगर आप लेंगे तो क्या आपको डिफिकल्टीज इंडिया में आ सकती है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात, ये जो आईफोन्स मिलते हैं इंडिया के अंदर ये activated होते हैं पहले से। तो यहाँ पे मैं बॉक्स ओपन कर देता हूँ, क्योंकि इसका बॉक्स जो है वो पीछे से इस तरीके से ओपन ही आपको देखने मिलेगा, क्योंकि यूएसए से इंडिया जो लोग लाते हैं तो उसको एक्टिवेट करके लाते हैं। और बॉक्स में अगर डिफरेंस की बात करें तो यहाँ पे इंडियन यूनिट और यूएस यूनिट के बॉक्स में कोई फर्क नहीं है। जो फर्क है वो आपको साइड में देखने मिलेगा, ये कवर के अंदर ऊपर वाला जो पोर्शन होता है उसके अंदर यहाँ पे इंडियन यूनिट पे यहाँ पे एमआरपी लिखी होती है। तो अगर मैं इसको आपको थोड़ा नजदीक से दिखा दूं तो ये है one lakh eighty nine thousand nine hundred rupees, जो कि वन टेराबाइट वेरिएंट के लिए है। अच्छा, बॉक्स के अंदर क्या कुछ आपको देखने मिलेगा, तो इंडियन वाला बॉक्स भी ओपन कर देते हैं तो यहाँ पे सेम चीज है और यूएस वाले बॉक्स में भी फोन है और इसके अलावा जो है आपको ये चार्जिंग केबल देखने मिलती है। एमआरपी जो लिखा हुआ है उसके अलावा बॉक्स में कोई डिफरेंस आपको देखने नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे फोन की तरफ नजर डाल लेते हैं तो ये गोल्ड कलर में है और ये जो अपना है स्पेस ब्लैक कलर में। मुझे इस बार स्पेस ब्लैक नया कलर अच्छा लगा तो मैंने वो ले लिया था। गोल्ड पिछले साल मैंने यूज ही किया था, पिछले के पिछले साल ट्वेल्व Pro Max के अंदर। और यहाँ पे इसका जो ये प्लास्टिक है, ऊपर का पेपर है, ये हटा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी स्क्रैचलेस होता है, मतलब एक्टिवेट करके लाया लेकिन इसने यूज नहीं किया होता है। ये तरीका होता है वहां से इनको लाने का, तो जस्ट मैं वो आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कहीं पे भी आपको जो है सिम ट्रे नजर नहीं आएगा। अब सिम ट्रे ही नहीं है तो लोग परेशान, अब क्या करें इसके अंदर। देखिए यहाँ पे भी सिम ट्रे नहीं है, बस यहाँ पे एक एंटेना आपको नजर आ रहा है। ये जो है एंटेना दिया है एमएम वेव के लिए। अब यहाँ पे इंडियन यूनिट पे देखेंगे आप तो कोई एंटेना नहीं है, एकदम साफ सुथरा इंडियन यूनिट इस साइड पे, और इस साइड पे जो है ये सिम ट्रे इसमें आ जाता है इंडियन यूनिट में, और इस पे जो है कोई सिम ट्रे नहीं आता। अभी एंटेना एमएम वेव वाला क्या करता है, तो फाइव जी जो है उसके अंदर एक सब सिक्स गीगाहर्ट्ज वाला होता है बैंड और एक एमएम वेव वाला होता है, उसके अंदर फिर मल्टीपल सब बैंड होते हैं। तो यहाँ पे एमएम वेव वाला जो बैंड है उसको यूएस वाला सपोर्ट करता है, इंडिया वाला नहीं करता। वो ज्यादा फास्टर फाइव जी प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन इंडिया में वो टेक्नोलॉजी अभी नहीं है फिलहाल। तो इसके लिए यहाँ पे यूएस के अलावा किसी कंट्री में आपको ये चीज देखने नहीं मिलेगी। अब यहाँ पे इस फोन को हम ऑन कर लेते हैं तो यहाँ पे ये ऑन हो गया, एप्पल लोगो आ गया, फिर हेलो वाली स्क्रीन आ जाएगी। लेकिन ये फर्स्ट बूट नहीं है क्योंकि पहले ही इन्होंने वाईफाई के जरिए से इसको एक्टिवेट कर रखा है। अब यही चीज दिखाने के लिए बॉक्स हमको खोलने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको सील्ड पैक बॉक्स भी ऑफर करता है। तो यहाँ पे बॉक्स के पीछे जो ये सीरियल नंबर, आईएमईआई नंबर होता है, ये एप्पल की वेबसाइट चेक कवरेज डॉट एप्पल डॉट कॉम में मैं अभी आपको लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप एंटर करेंगे सीरियल नंबर जो है तो आपको यहाँ पे दिखा देगा 14 Pro Max मॉडल है, इसका सीरियल नंबर यहाँ पे लिखा है और यहाँ पे लिखा है कि परचेज डेट जो है ये वैलिड है, टेलीफोन टेक्निकल सपोर्ट भी एक्टिव है और फरवरी 17 तक आप इसको यूज कर सकते हैं। तीन महीने का टेलीफोन टेक्निकल सपोर्ट होता है, मतलब छोटी मोटी चीज भी आपको समझ नहीं आती तो फोन करके आप एप्पल के एम्प्लॉयज को परेशान करके पूछ सकते हैं। और थर्ड चीज है यहाँ पे रिपेयर एंड सर्विस कवरेज जो कि अगेन एक्टिव है नवंबर 18 2023 तक, यानी कि नवंबर 18 2022 को ये फोन एक्टिवेट किया गया और आज जो है दिसंबर का 27 है और ये फोन मेरे पास आया था एक महीने पहले से, तो 10 दिन समझो एक्टिवेट होके इस फोन को हो गया होगा जब ये फोन मेरे पास आ गया था। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो फोन जो है ये ऑन हो चुका है, ये नमस्ते हेलो वाली स्क्रीन जो है ये आपकी आ जाती है। और आपको सेटअप करना है तो अपने आईफोन के साथ, आईपैड के साथ इसको सेटअप कर सकते हैं। अपने फोन को बस नजदीक लेके आना है आपको और यहाँ पे देख सकते हैं कि आप अपने एप्पल आईडी के साथ इस फोन को भी सेटअप कर पाएंगे। अब ये फोन देख सकते हैं आप, यहाँ पे सेटअप होने लगा है। एकदम ओरिजिनल आईफोन ही होता है, यूएस मार्केट के लिए बने या इंडियन मार्केट के लिए बने, बन रहे चाइना के अंदर ही जो प्रो मॉडल्स है, अभी इंडिया में ये फिलहाल जो है मैन्युफैक्चर नहीं हो रहे, तो कोई फर्क नहीं आपको देखने मिलेगा। क्वालिटी और हर चीज जो है दोनों की एक्जैक्टली सेम है। किसी को लगता है कि यूएस वाला ज्यादा अच्छा होता है, किसी को लगता है इंडिया वाला ज्यादा अच्छा होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दोनों के नेटवर्क, नेटवर्क बैंड सब कुछ जो है सेम ही सपोर्ट करते हैं। बस जो मैंने आपको बताया एक में एमएम वेव वाला है सब सिक्स गीगाहर्ट्ज के साथ, तो यूएस अगर आप जाएंगे तो यूएस वाला आईफोन जो है अगर आप कैरी करेंगे अपने साथ तो आपको फास्टर फाइव जी मिल सकता है। अगर वो एमएम वेव वाला एंटेना वहां पे कहीं लगा हुआ है फाइव जी का, उसके सामने जाके यूज करेंगे तो आपको बेटर स्पीड मिलेगी। अदरवाइज इंडियन वाला और उसमें कोई फर्क आपको परफॉर्मेंस में देखने नहीं मिलने वाला है। और दूसरा फर्क यही है कि ई सिम, अब ई सिम जो है यहाँ पे जब सिम कार्ड लग ही नहीं सकती तो ई सिम आप सेटअप कैसे करेंगे। तो दो तीन दिन पहले मैंने वीडियो बनाया एयरटेल का प्रीपेड का। अब आपको इस केस में क्या करना पड़ेगा, आपके पास जो सिम कार्ड है, समझो मेरे पास पुराने आईफोन के अंदर ये सिम कार्ड पड़ा है, मेरे पास एक आईफोन ट्वेल्व था जिससे मैंने अपग्रेड किया आईफोन 14 Pro Max पे यूएसए वाले पे, उसमें ही वो सिम कार्ड रहेगा। और उस सिम कार्ड से सबसे पहले मैं अपना ईमेल वेरिफिकेशन कर लूंगा एयरटेल वालों को कॉल करके वन टू वन पे। एक बार ईमेल और मेरा एयरटेल का जो नंबर है वो लिंक हो गया। जियो का भी ऑलमोस्ट सिमिलर प्रोसेस ही है, दोनों के जो वीडियोज है वो बनाए हुए मैंने और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वो देख लेना आप। उसके बाद जो प्रोसेस होने के बाद मेरा ईमेल अगर एक बार मेरे मोबाइल नंबर से लिंक हो गया, एयरटेल में खास करके ये चीज होती है, तो उसके बाद मुझे एक एसएमएस सेंड करना होता है वन टू वन पे। एसएमएस में लिखना है ई सिम, स्पेस देके अपना ईमेल एड्रेस और भेज देना है आपको वन टू वन के ऊपर। उसके बाद आपको कंफर्मेशन का मैसेज आएगा, आपको वन प्रेस करके सेंड कर देना सिक्सटी सेकंड के अंदर, जहां पे आपका ई सिम जो है वो चेंज का रिक्वेस्ट कंफर्म हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको ये लोग कॉल वगैरह करेंगे कंफर्म करने के लिए, तो कॉल पे आप इनको प्रॉपरली जो है रिस्पॉन्ड कर देना, जो नंबर दबाने बोलेंगे कंफर्मेशन के लिए वो कर देना। आपके पुराने फोन पे ये सारी चीजें आपको करनी होगी क्योंकि इस नए फोन के अंदर तो आपका सिम कार्ड जाने वाला है नहीं। उसके बाद अपने को अपने ईमेल एड्रेस में एक ईमेल आ जाता है और अपने आईफोन के अंदर अपने को सेटिंग्स में मोबाइल डेटा में ऐड ई सिम पे क्लिक करना है। ऐड ई सिम पे क्लिक करने के बाद फ्रॉम क्यूआर कोड करना है। क्यूआर कोड पे क्लिक करने के बाद आपके इस नए आईफोन का जो कैमरा है ये ओपन हो जाएगा। वो जो ईमेल में आपके क्यूआर कोड आया, और क्योंकि अभी आप दो फोन से इस्तेमाल करें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, पुराने फोन पे क्यूआर कोड नए फोन से बस स्कैन कर लो और विद इन टू आवर्स जो है आपका ये नया ई सिम आपके इस नए फोन के अंदर सेटअप हो जाएगा, जैसे मैं अपने Indian iPhone 14 Pro Max पे सेटअप करके यूज कर रहा हूं। अब यहाँ पे दो चीज बच जाती है कि यहाँ पे आपको फायदा क्या और नुकसान क्या। फायदा तो सीधी बात है भाई, अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो आप वहां पे जो पैसे बचा रहे हो दोनों के बीच के डिफरेंस में वो बचा सकते हो। और प्राइसिंग अगर बात करें तो जो प्राइसिंग में मुझे मिला है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे फोर्टीन प्रो जो है वन ट्वेंटी एट जीबी ये ninety nine thousand nine hundred का है, जो कि इंडिया में आपको मिलता है one lakh twenty nine thousand nine hundred का। तो यहाँ पे आपको अराउंड थर्टी थाउजेंड रुपीज का फर्क हो जाता है। और ये fourteen pro max one twenty eight GB जो है वन लाख इलेवन थाउजेंड का मिलता है, जो इंडिया में आता है one lakh thirty nine thousand nine hundred का। तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का फर्क मिलता है। और मैंने जो पर्टिकुलर ऑर्डर किया है यहाँ से ये टू फिफ्टी सिक्स वाला है, ये गोल्ड वाला, तो इसका जो प्राइस है जिसपे मुझे मिला है ये वन लाख नाइनटीन थाउजेंड का है। तो यहाँ पे भी आपको सिमिलर वही थर्टी थाउजेंड रुपीज का प्राइस डिफरेंस देखने मिलता है। तो तीस हजार रुपए बचाने तो इस रूट पे भी आप जा सकते हैं, लेकिन इसके कुछ नुकसान आपको हो सकते हैं। नुकसान एक तो ये है कि भाई ये ई सिम का सेटअप आपको एक बार करना पड़ेगा, थोड़ा सा ऐसा एक पंद्रह बीस मिनट आपके चले जाएंगे इसके अंदर और ई सिम आप इस पे सेटअप कर सकते हो। दूसरा नुकसान ये है कि हाँ भाई कभी किसी का सिम कार्ड आपको आपके फोन में डालकर इस्तेमाल करना है तो वो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ई सिम जब तक सेटअप नहीं करेंगे आप अपने इस फोन के अंदर वो सिम कार्ड नहीं डाल सकते। अब इंडियन वाले फोन में मैं सिम कार्ड डालना चाहूँ मेरे दोस्त का या एक और सिम डालना चाहूँ तो डाल सकता हूँ। इसमें भी आप डुअल ई सिम लगा सकते हो, इसमें भी आप इंडियन वाले में भी डुअल ई सिम लगा सकते हो, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आपको आने वाली। लेकिन अगर इमरजेंसी में किसी का सिम कार्ड आपको डालना है, समझो आप कश्मीर घूमने चले गए और वहां पे आपका कोई लोकल फ्रेंड है जिसके फोन से आपको कॉल करना है, क्योंकि कश्मीर में प्रीपेड सर्विसेज नहीं चलते, पोस्टपेड चलते, मतलब इंडिया के जो दूसरा मेन लैंड वाला हिस्सा है उससे आप कश्मीर जाते हो तो वहां पे आप इंडियन प्रीपेड जो है दूसरे स्टेट्स का कश्मीर के अलावा वो नहीं चलता। मैं जब गया था वैसे ही था, पता नहीं मुझे कैसा है, लेकिन इस टाइप की कोई कंडीशन में अगर आप आ जाते हो तो सिम कार्ड आप इमीडिएट नहीं लगा पाओगे। सिमिलरली कोई और फॉरेन कंट्री में जाते हो तो वहां पे आपको ई सिम सेटअप करना जो है आपके आईफोन पे यूएसए वाले पे जरूरी हो जाएगा। और दूसरा नुकसान ये हो सकता है, और ये कंप्लीटली डिपेंड करता है किस सेलर से आप यूएसए वाला आईफोन लेते हो, कि ये आईफोन लेने के टाइम पे अगर आप उनसे बात कर लेते हो तो शायद ये प्रॉब्लम आपको ना आए कि इंडिया में हमको इसकी वारंटी मिलनी चाहिए। देखिए एप्पल जो है ग्लोबल वारंटी देता है, जैसे मैंने भी आपको अपने आईपैड पे इसकी वारंटी चेक करके बताया, तो ग्लोबल वारंटी होती है, आप दुबई से लो, इंडिया से लो, कहीं से भी लो, पूरे वर्ल्ड में आप कहीं भी जाके इसकी वारंटी क्लेम कर सकते हैं एप्पल से। लेकिन यहाँ पे इंडिया के अंदर एप्पल स्टोर के जो लोग हैं, जो एम्प्लॉइज है, उन्होंने कुछ पॉलिसी अपनी बना रखी है कि ग्लोबल आईफोन तभी हम सर्विस के लिए लेंगे, तभी हम वारंटी क्लेम करने आपको देंगे जब इसका बिल, जो ओरिजिनल बिल है वो आपके पास रहेगा। अगर यूएसए का परचेज आईफोन है तो यूएसए के एप्पल स्टोर का बिल चाहिए, अगर यूएई यानी कि दुबई का परचेज आईफोन है तो वहां का बिल आपको चाहिए, लोकल बिल जो वहां के एप्पल स्टोर का है, कोई और शॉप का नहीं चलेगा, मीना बाजार का नहीं चलेगा, तो वो केस में आप प्रॉब्लम में आ सकते हो। तो अगर जैसे आप CELLBUDDY से ले रहे हो या कोई और सेलर से ले रहे हो, उनको बोलना भाई आप जो है हमको इसकी वारंटी क्लेम करने में मदद करना है, मतलब आपके पास ही हम लेके आएंगे, अगर हमारे फोन में कुछ प्रॉब्लम आता है तो हम एप्पल सर्विस सेंटर नहीं जाएंगे, आप ही हमको एप्पल से जो है फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी सर्विस करा के देना। अगर कोई सेलर ये चीज के लिए एग्री होता है उसी से आपको जो है ये फोन परचेस करना चाहिए, अगर आप पैसे बचाने के चक्कर में एक ग्लोबल आईफोन या यूएसए का आईफोन लेना चाहते हो तो। बाकी देखिए यहाँ पे मैंने ये फोन कंप्लीटली सेटअप कर दिया है, बस इसके अंदर जो है सिम नहीं है और जिसको इस्तेमाल करने के लिए मैं देने वाला हूं उसका सिम ऑब्वियसली मैं इसमें इंस्टॉल करूंगा। और यहाँ पे अपना ई सिम जो है अपने इस iPhone 14 Pro Max Indian वाले में अच्छे से चल रहा है, तो कोई भी इशू जो है आपको इसके अंदर नहीं आना चाहिए। कल मैं एक ऐसे सिटी में गया था जहां पे 5G चल रहा है, पुणे आप अगर जानते हैं महाराष्ट्र के अंदर, तो वहां पे मैं कल गया था और 5G जो है अच्छे से चल रहा है, कोई इशू नहीं आ रहा है। ई सिम पे भी आपको सेम नेटवर्क, सेम स्पीड सब प्रॉपर जो है मिलेगा। कुछ लोगों का ऐसी सोच होती है कि ई सिम लगाने से बैटरी ज्यादा ड्रेन होगी या कुछ होगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। जैसा रेगुलर सिम चलता है वही सेम परफॉर्मेंस आपको ई सिम भी देगा। तो यही थी कहानी दोस्तों यूएसए के iPhone 14 Pro Max की या 14 प्रो की। अगर आप लेना चाहते हैं तो इस तरीके से ये चीजों का ध्यान रखते हुए कि इसकी वारंटी है या नहीं और आपको क्या मुश्किल पेश आ सकती है, जो कि मेरे हिसाब से कुछ बड़ी चीज नहीं है। तो अगर पैसे बचाना है, इस टाइप का रूट लेना है, तो ये सारे आपको डिफिकल्टीज या ये सारे Problems आपको आ सकते हैं। और एक अप्रोक्सीमेट कॉस्ट भी मैंने बताया मार्केट में कितना पैसा आप बचा सकते हो अगर आप यूएस वगैरह का आईफोन लेते हैं तो। आपके कोई भी और दिल में सवाल होगा नीचे कमेंट में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.